हौली काई वेल्फम बेक मैं युटूब लिए टानल कया विधों सब्सक्ति आज मैं लेकर रहेंगे आप की जुब अपनी सअड़ी को 3 सब्सक्राइब सब्सक्लाइं और अपने पेटिधिको चर Propange Process आपने फोल्डर को टक कर लेना है ताकि इधर उधर नाएं तो सबसे पहले जुमें इसे एधर की प्लीट पर ली डाये हैं तो आगे तरफ से गुमाते हुए आप को शिक्यों कर लेना है अजिए अबंड शुक्यों कर लेना है दन उसके बाद आपने प्लीट बना एंड यह क ताकि मेरी नहीं आने वाली वीडियो आपको जल से जल मिल सके तन उसके बाद आपने प्लेट को अंदर टक कर लेना है अपने गूम को उसमें सिक्योर कर लेना है पिंसे तन इह मेरा पहला ता फाइनल लुक गाईस तो सेकंड स्टेप है आपको अच्छी तरह से पहली की तरह यह टक कर लेना है अपने पेटी कोट से गुमाते हुए कमर की तरफ से अच्छी से सिक्योर करना है ताकि वह इदर उदर से निकले नहीं फिर कमर से घुमाते हुए ताकि आपको आईडिया आ जाए आपको प्लेट्स पनानी है शोल्डर प्लेट्स और इसको अच्छी से थ प्लेट्स पनानी है आपको प्लेट्स परावर कर लेनिया अगर आपको लगता है ऍदर उदर जा रहे हैं आप पिनप कर सकते हैं जैसा कि मैं आपको पताए कि आपको शेफटी पिन की बहुत जा जादा पढने वाली है आप शोल्डर की प्लेट्स को खोलते हुए दुबारह से प्लेट्स गराएंगे ताकि फिल्कुल छोटे-चोटे पार्ट्स में अमें प्लेट्स बनानी हैं इधर मेंने तीन सेफटी पिन का इस्तिमाल किया है पल्लू में कि छोटे-छोटे स्टैप वो छोटी प्लेट्स बनानी है क्योर करना है ताकि यह दोरोदर ना जाए अंदर की तरफ से ही लगाएं आप पिन और कमर की तरफ से आप इसको भी कुल लूस होड़ दें आप जैसा की देखते हैं फ बॉक रहनती है और इसके बाद आ है लूँज वैसा लुकाया था सेके स्टैप तरी हाथ से मतलब प्रेस करना है इसमें कोई पिन नहीं लगानी है आपको कमर की तरफ से घुमाते हुए इधर भी आपने पिन अप कर लेना है अपनी साडी को इसको शोल्डर पर लग रखते हुए आप देख सकते हैं कितनी अच्छी लग रही है दन अपने ब्लॉग से टैच कर में नहीं वीडियो आपके लिए लाती रहूंगी तो आप कमेंट वॉक में जरू बताईया आपको यह कैसा लगा लोग तो गई मेरा फाइनल लोग आइस तो मिलूंगी मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में तक तक के लिए बाइ हॉई है अब बाइस भी खाइफ वीडियो रहा हॉई तो में वीडियोंगी में छूब।